Akashwani Bhopal से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। Bhopal की प्रशासनिक अकादमी में आज से अखिल भारतीय दर्शन परिषद का तीन दिवसीय अधिवेशन आरंभ हुआ। राज्यपाल लालजी टंडन ने इसका शुभारंभ किया। पिछले तिरसठ वर्षों से लगातार ये अधिवेशन आयोजित किया जा रहा है। इस बार ये आयोजन हमीदिया कॉलेज Bhopal के दर्शन शास्त्र विभाग ने किया। इस अधिवेशन में मुख्य विषय योग की विभिन्न धाराओं पर देश भर के विभिन्न विश्वविद्यालयों के दर्शन शास्त्र के अध्येता अपने विचार प्रकट करेंगे। अधिवेशन में स्वदेशी और स्वराज का दर्शन और गांधी एवं समकालीन चिंतक विषय के अलावा भारतीय भाषा दर्शन पर विशेषज्ञ अपनी बात रखेंगे। साथ ही संगोष्ठी और व्याख्यानमालाएँ भी आयोजित की गई हैं। सेमिनार में दर्शन शास्त्र के विभिन्न विषयों पर अपने शोध पत्र भी पढ़ेंगे। हमीदिया महाविद्यालय के दर्शन शास्त्र के विभागाध्यक्ष डॉक्टर जे एस दुबे ने बताया कि अखिल भारतीय दर्शन परिषद का अधिवेशन पहली बार राजधानी में हो रहा है, जिसमें तीन सौ से ज्यादा विद्वान हिस्सा ले रहे हैं। प्रदेश में झाबुआ विधानसभा उपचुनाव के लिए प्रचार के अंतिम दिन आज Congress प्रत्याशी कांतिलाल भूरिया और भाजपा उम्मीदवार भानु भूरिया के साथ ही तीनों निर्दलीय प्रत्याशी भी प्रचार में जुटे हैं। Congress उम्मीदवार के पक्ष में मुख्यमंत्री Kamalnath अब से कुछ देर बाद राणापुर में जनसभा को संबोधित करेंगे, जबकि भाजपा प्रत्याशी के समर्थन में पूर्व मुख्यमंत्री ShivrajSinghChouhan का रोड शो आज किशनपुरी गाँव से शुरू हुआ। प्रशासन ने निष्पक्ष और शांतिपूर्ण उपचुनाव के लिए पर्याप्त प्रबंध किए हैं। इस बारे में झाबुआ जिले के पुलिस अधीक्षक ने बताया कि
झाबुआ विधानसभा उपचुनाव के लिए 21 अक्टूबर को मतदान होना है। इसके लिए हमारे पास कुल तीन सौ छप्पन पोलिंग स्टेशन है, जिनमें 60 पोलिंग स्टेशन क्रिटिकल है। सब पे हम लोगों ने पर्याप्त बल लगाया है। 28 जो हमारे इंटर स्टेट और इंटर डिस्ट्रिक्ट नाके हैं, उन पर लगातार चेकिंग की जा रही है, ताकि असामाजिक तत्वों का और अवैध शराब का परिवहन रोका जा सके। और इसके अतिरिक्त करीब हमारी चौवन मोबाइल ऐसी हैं जो मतदान के दिन भ्रमण करेंगी, ताकि कहीं भी अगर कोई घटना होती है तो तत्काल वहाँ पे पहुँच जाएं। इसके अतिरिक्त 33 सेक्टर मजिस्ट्रेट की ड्यूटी जिलाधीश के द्वारा लगाई गई है, वो मोबाइलें भी साथ में भ्रमण करेंगी। और मैं झाबुआ विधानसभा के सभी मतदाताओं से अनुरोध करता हूं कि अपने मताधिकार का प्रयोग करते हुए 100% मतदान हो, ऐसा हम लक्ष्य सुनिश्चित करें।
खबरों में आगे बढ़ेंगे। किसी व्यक्ति की पहचान की पुष्टि के लिए डीएनए तकनीक के इस्तेमाल पर नियंत्रण से संबंधित विधेयक को संसद की स्थायी समिति के पास विचार के लिए भेज दिया गया है। गौरतलब है कि अपराधियों, पीड़ितों, संदिग्धों और विचाराधीन कैदियों सहित खास श्रेणी के लोगों की पहचान की पुष्टि के लिए डीएनए टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर नियंत्रण संबंधी ये विधेयक लोकसभा ने इस साल जुलाई में पारित किया था। इस विधेयक में राष्ट्रीय और क्षेत्रीय स्तर पर डीएनए डेटा बैंक स्थापित करने का भी प्रावधान है।
रीवा में कल से राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव के तीसरे चरण का कार्यक्रम प्रारंभ होगा। इसमें देश के विभिन्न राज्यों से आए अलग अलग विधाओं के 500 से अधिक कलाकार अपनी कलाओं का प्रदर्शन करेंगे। महोत्सव के दौरान 20 अक्टूबर को प्रसिद्ध गायिका मालिनी अवस्थी और 21 अक्टूबर को अनुराधा पौडवाल का गायन होगा। मीडिया में मूल्यों पर केंद्रित पुस्तक मूल्यानुगत मीडिया संभावना और चुनौतियाँ का विमोचन आज फिल्म अभिनेता आशुतोष राणा और वरिष्ठ पत्रकार एनके सिंह, प्रकाश दुबे और राजेश बादल ने किया। पुस्तक के लेखक प्रोफेसर कमल दीक्षित ने इस विषय पर लेखन की आवश्यकता पर प्रकाश डाला। कार्यक्रम में कई जाने माने पत्रकार और पत्रकारिता के विद्यार्थी भी मौजूद थे। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन टेस्ट मैचों की श्रृंखला का तीसरा और अंतिम मैच आज से रांची में खेला जा रहा है। ताजा समाचार तक भारत ने टॉस जीतकर तीन विकेट खोकर 205 रन बना लिए हैं। कुलदीप यादव के बाएँ कंधे में दर्द की वजह से झारखंड के स्पिन गेंदबाज शहबाज नदीम इस टेस्ट मैच के लिए टीम में शामिल किए गए हैं। श्रृंखला में भारत दो शून्य से आगे है। विशाखापट्टनम में पहला टेस्ट मैच उसने 302 रन से और पुणे में दूसरा मैच एक रन से जीता था। आपको समाचार संक्षेप में। बैतूल जिले में वैश्विक आयोडीन अल्पता विकार नियंत्रण दिवस के मौके पर 21 अक्टूबर को जिले के स्वास्थ्य विभाग द्वारा कार्यशाला और जागरूकता रैली का आयोजन किया जाएगा। खंडवा जिले के ग्राम दोंदवाड़ा में आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के अंतर्गत कलेक्टर और जनप्रतिनिधियों ने ग्रामीणों से चर्चा की। सिवनी में पेंच टाइगर रिजर्व के टूरिया गेट और नेचर कैंप का आज शुभारंभ हुआ। राजगढ़ जिले के भाजपा कार्यकर्ताओं ने अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली से नगरीय निकाय कराए जाने के विरोध में आज प्रदर्शन किया। इस बुलेटिन में इतना ही। Akashwani Bhopal से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए शाम सात बजकर दस मिनट पर। नमस्कार।